नेक्स्ट fasciola hepatica की स्टडी करते हैं। इसको liverfluke भी बोलते हैं। इसका फाइलम प्लेटीहेलमिन्थिस होता है, जिनमें बायलेटरल सिमेट्री प्रेजेंट होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, डोर्सोवेंट्रली फ्लैट होते हैं, लीफ लाइक फॉर्म होता है इनका और बॉडी अनसेगमेंटेड होती है, एसिलोमेट होते हैं, मेसेनकाइमा प्रेजेंट होता है और ऑर्गन सिस्टम प्रेजेंट होता है। इनकी क्लास ट्रीमेटोडा है, जिनमें ये एंडोपैरासाइट होते हैं, क्यूटिकल से कवर्ड होती है इनकी बॉडी, इनमें सकर्स प्रेजेंट होते हैं अटैचमेंट के लिए, माउथ एंटीरियर साइड में प्रेजेंट होगा और इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनाल होगा। इनका ऑर्डर डाई डाइजीनिया है, जिसमें दो सकर्स होते हैं। जो एंटीरियर सकर है वो माउथ से अनसर्कल्ड होता है और जो पोस्टीरियर सकर है जिसको एसिटाबुलम भी बोलते हैं वो मिड वेंट्रली प्रेजेंट होता है। और इसमें जो लार्वा फेस होता है वो इनवर्टिब्रेट होस्ट में होता है और जो अडल्ट फेस होता है वो वर्टिब्रेट होस्ट में होता है। और इनकी जीनस और स्पीशीज़ fasciola hepatica होती है। इनके हैबिटेट को देखते हैं, ये एंडोपैरासाइट होते हैं शीप और कैटल में, जिसमें प्राइमरी होस्ट शीप होता है, सेकेंडरी होस्ट स्नेल होता है। ये फैशियोलिसिस कोज करते हैं जिसमें बाइल डक्ट इन्फेक्ट होता है और जो स्नेल होता है वो लिमनिया होता है। और ये दूसरे वर्टिब्रेट में भी रिकॉर्डेड किए गए हैं जैसे गोट, डॉग और हॉर्स में। इनके features की बात करें तो इनकी बॉडी डोर्सोवेंट्रली फ्लैट होती है, लीफ लाइक होती है, इनकी लेंथ 25 से 35 एम एम होती है और इनकी ब्रेड्थ फोर फोर से 12 एम एम होती है। ये सॉफ्ट बॉडीड होते हैं। इनके एंटीरियर रीजन को हेड लोब बोलते हैं और इनकी बॉडी में दो सकर्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे इनका स्ट्रक्चर देखते हैं। इनकी बॉडी फ्लैट होती है, लीफ लाइक होती है। इनकी बॉडी में दो सकर्स प्रेजेंट होते हैं, एक तो एंटीरियर सकर जिसे ओरल सकर बोलते हैं और एक सेकेंड जो सकर होता है उसको एसिटाबुलम या वेंट्रल सकर भी बोलते हैं। और इसकी बॉडी में तीन पोर होते हैं, एक तो ओरल पोर होता है, एक गोनोपोर होता है और एक एक्सक्रीटरी पोर होता है। इसमें जो एंटीरियर या ओरल सकर होते हैं वो माउथ के चारों तरफ होते हैं और फूड को सक करते हैं, और जो वेंट्रल सकर या एसिटाबुलम होते हैं वो अटैचमेंट में हेल्प करते हैं। इनमें अनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है, होलोजोइक न्यूट्रिशन प्रेजेंट होता है, एक्सक्रीशन फ्लेम सेल से होता है और इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम प्रेजेंट होता है। ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं और इनमें क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है और जो कॉपुलेशन होता है वो होस्ट के बाइल डक्ट में होता है। इनमें जो लार्वस लार्वल स्टेज होती है वो मिरासीडियम, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया और मेटासर्केरिया होती है। और जो सेकेंडरी होस्ट होता है वो लिमनिया ट्रनकेटुला होता है और फैसियोला सिस्टोमा होता है जिसको ब्लड फ्लूक भी बोलते हैं। ये ह्यूमन ब्लैडर और इंटेस्टाइन में होता है और इससे बिलहर्जिया डिसीज़ होता है। इसमें प्राइमरी होस्ट मैन होता है और सेकेंडरी होस्ट स्नेल होता है। ये लीवर और इंटेस्टाइन को डैमेज करता है। इसमें जो इन्फेक्टिव स्टेज होती है वो मैन में सर्केरिया होती है और स्नेल में मिरासीडियम होती है। नेक्स्ट इनके बॉडी वॉल का स्ट्रक्चर देखते हैं, जिसमें एपिडर्मिस एब्सेंट होती है और जो आउटर मोस्ट लेयर होती है उसमें स्पाइन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं जिनको स्केल्स भी बोलते हैं। उसके नीचे क्यूटिकल प्रेजेंट होता है और इसके क्यूटिकल में माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और वैक्यूल्स प्रेजेंट होती है। ये मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है और नॉन सीलिएटेड होता है, मेटाबॉलिक मेटाबॉलिकली एक्टिव होता है क्योंकि इसमें माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, वैक्यूल्स जैसे ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होते हैं। और क्यूटिकल का फंक्शन क्या है, ये जो होस्ट के डाइजेस्टिव जूस होते हैं उनसे प्रोटेक्ट करता है और क्यूटिकल के नीचे बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है और बेसमेंट मेम्ब्रेन के नीचे मस्कुलर लेयर होती है जिसमें तीन तरह के मसल होते हैं, सर्कुलर मसल, लॉन्गिट्यूडनल मसल और ऑब्लिक मसल। और इनके बीच में मसल, मस्कुलर लेयर के बीच में मीजनकाइमल सेल्स होते हैं जो क्यूटिकल को सीक्रेट करते हैं। और ये जो स्पाइन्यूल्स होते हैं इनका फंक्शन क्या होता है, ये फ्लूक को एंकर करते हैं, अटैचमेंट में हेल्प करते हैं और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं और लोकोमोशन में भी फैसिलिटेट करते हैं। और ये जो मीजनकाइम या पैरेन्काइमा, मीजनकाइमल सेल या पैरेन्काइमा जो प्रेजेंट होता है ये यूनिन्यूक्लिएटेड होता है और बाईन्यूक्लिएटेड भी होता है और ये ट्रांस न्यूट्रिएंट और वेस्ट सब्सटेंस के ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। नेक्स्ट इसका डाइजेस्टिव सिस्टम देखते हैं। इनका डाइजेस्टिव सिस्टम ब्रांच्ड होता है और इनकम्प्लीट होता है क्योंकि यहाँ पे एनएस एबसेंट होता है और जो डाइजेशन होगा वो एक्स्ट्रा सेलुलर होगा। इसमें जो फ्लूक होता है वो होस्ट सेल से ब्लड सक करेगा और उसके बाइल, ब्लड और लिम्फ पे फीड करेगा। तो सबसे पहले खाना माउथ, माउथ के चारों तरफ क्या होता है, ओरल सकर होता है। ओरल सकर के नीचे फेरिंग्स प्रेजेंट होता है, फेरिंग्स के बाद में ये ईसोफेगस प्रेजेंट होता है और ईसोफेगस के बाद में ये इंटेस्टाइनल लिम्स प्रेजेंट होती हैं। तो खाना सबसे पहले माउथ में आएगा, जो ओरल सकर होते हैं वो खाने को सक करने में हेल्प करते हैं और ये जो फेरिंग्स में मसल होती है वो भी खाने को सक करने में हेल्प करती हैं। तो सबसे पहले जो खाना है वो माउथ में आएगा, माउथ से ओरल सकर में आएगा, फिर वहाँ से फेरिंग्स में आएगा, फेरिंग्स से फिर इंटेस्टाइन में आएगा और इंटेस्टाइन के दोनों तरफ सीका प्रेजेंट होते हैं जो इंटेस्टाइन में डाइजेस्टेड फूड होगा उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। और ये जो इंटेस्टाइन है वो एंडोडर्मल कोलुमनार एपिथेलियम सेल से लाइंड होता है और डाइजेशन के बाद में जो खाना बचेगा उसको पैरेन्काइमा पैरेन्काइमा में ऐसे ग्लाइकोजन और फैट के फॉर्म में रिजर्व कर लिया जाएगा और जो अनडाइजेस्टेड फूड है उसको माउथ के थ्रू इजेक्ट कर दिया जाएगा और इसमें एक गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी भी प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट इनका एक्सक्रीटरी सिस्टम देखते हैं जो कि ब्रांच होता है। इसमें एक्सक्रीटरी डक्ट और फ्लेम सेल्स प्रेजेंट होते हैं जिनको प्रोटोनेफ्रिडिया भी बोलते हैं। ये flame, flame cell modified mesenchymal cells होते हैं और सीलियरी मूवमेंट के हेल्प से एक्सक्रीट करते हैं। और ये एक्सक्रीटरी वेस्ट प्रोडक्ट का मूवमेंट देखते हैं कि कैसे होता है। सबसे पहले जो एक्सक्रीटरी वेस्ट है वो मीजनकाइमा में आएगा, मीजनकाइमा से फिर फ्लेम सेल्स में आएगा, फ्लेम सेल्स के बाद में जो फ्लेम सेल्स के इंट्रासेलुलर कैविटीज़ है उसमें आएगा, फिर एक्सक्रीटरी डक्ट में आएगा और फिर मेन एक्सक्रीटरी कैनाल से होते हुए बाहर एक्सक्रीट कर दिया जाएगा। और इनका जो मेन एक्सक्रीटरी वेस्ट होता है वो जनरली फैटी एसिड और अमोनिया होता है। फिर इनका नर्वस सिस्टम देखते हैं। इनके नर्वस सिस्टम में सेरेब्रल गैंग्लिया प्रेजेंट होते हैं ईसोफेगस के दोनों साइड की तरफ और इनमें जो गैंग्लिया होते हैं वो सेरेब्रल, सेरेब्रल रिंग से जॉइंट होते हैं और इनमें तीन तरह की नर्व, तीन पेयर नर्व कॉर्ड पाई जाती हैं, डोर्सल, वेंट्रल और लेटरल। और जो अडल्ट liver fluke होगा उसमें कोई भी सेंस ऑर्गन नहीं होंगे क्योंकि वो पैरासिटिक लाइफ जीता है तो उसको सेंस ऑर्गन की ज़रूरत नहीं है और इस, इसके नर्वस सिस्टम में प्लेक्सस का फॉर्मेशन होगा। इनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन देखते हैं। liver fluke हर्माफ्रोडाइट होता है, मतलब मेल और फीमेल मेल और फीमेल एक ही liverfluke में प्रेजेंट होंगे। इनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा, बहुत सारी लार्वा स्टेज होती है। प्राइमरी होस्ट श्रिम्प होगा, सेकेंडरी होस्ट स्नेल होगा जो कि मेनली लिमनिया ट्रंकेटुला होता है और इसके जो गोनाड्स होते हैं वो वेल डेवलप्ड होते हैं। मेल सेक्स ऑर्गन्स में इनमें testis, vasa deferentia, seminal vesicle और साइरस जो कि पेनिस के इक्विवेलेंट होता है वो प्रेजेंट होता है। और इनकी जो टेस्टीज होती हैं वो कॉइल्ड होती है, ट्यूबुलर होती है और ब्रांच्ड होती हैं। फीमेल सेक्स ऑर्गन में इनमें ओवरी प्रेजेंट होती है, ओविडक्ट प्रेजेंट होता है और यूटेरस प्रेजेंट होता है जिसमें बहुत सारे फर्टिलाइज एग प्रेजेंट होते हैं जिनको कैप्सूल बोलते हैं। और फीमेल, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में तीन ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं। एक तो वाइटेलिन ग्लैंड जिसका काम होता है ये यॉक सैक को प्रोड्यूस करता है और जो सेल मटेरियल होता है एग का उसको प्रोड्यूस करता है। और मेलिस ग्लैंड होता है वो क्या करता है, जो एग शेल होता है उसको हार्डन करता है। और लोरल कैनाल है वो क्या होता है, टेम्पररी कैनाल होता है, सिर्फ ब्रीडिंग सीजन में होता है और ये एक्ट करता है ऐसे vestigial vagina to serve ऐसे कॉपुलेशन कैनाल। तो ये तीन ग्लैंड देखिए अपने फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में, एक तो वाइटेलिन ग्लैंड, एक मेलिस ग्लैंड और एक लोरल्स कैनाल। फिर इसमें जेनाइटल एट्रियम होता है जो कि कॉमन चैम्बर होता है मेल और फीमेल जेनाइटल एपर्चर का, और ये जेनाइटल एट्रियम गोनोफोर में ओपन होता है। इसकी लाइफ साइकिल देखते हैं। इसमें जो अडल्ट liverfluke होता है उससे मिरासीडियम लार्वा बनता है, उसके बाद स्पोरोसिस लार्वा बनता है, उसके बाद रेडिया, उसके बाद सर्केरिया और मेटासर्केरिया लार्वा बनता है। तो ये अपन ने देखे, ये पांच लार्वा का फॉर्मेशन होता है life history of Fasciola hepatica में। लाइफ हिस्ट्री की डिटेल स्टडी करते हैं। ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं, फिर भी इनमें क्रॉस फर्टिलाइजेशन कॉमन है। इसमें जो कॉपुलेशन होगा वो शिप के बाइल डक्ट में होगा और जब कॉपुलेशन होगा तो जो मेल का जो साइरस है वो इंसर्ट होगा फीमेल के लॉरल्स कैनाल में और जो स्पर्म होते हैं वो ओविडक्ट में डिपॉजिट हो जाएंगे और एग का क्या हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। और जो फर्टिलाइजेशन होगा वो ओविडक्ट में होगा। जो फर्टिलाइज्ड एग होंगे वो वाइटलिन ग्लैंड से योक सेल को रिसीव करेंगे और उसके चारों तरफ एक काइटिन का शेल बन जाएगा और शेल, ये जो शेल बन जाएगा उस, उसके ऊपर क्या होता है, ओपरकुलम या लिड प्रेजेंट होता है। और ये जो कंप्लीट एग होता है इसको अपन कैप्सूल बोलते हैं। ये जो एग जिसके बाहर सेल प्रेजेंट होता है, ओपरकुलम प्रेजेंट होता है और इसमें ये जो यॉक प्रेजेंट होता है जो कि सेल से सराउंडेड होता है, इसको अपन क्या बोलेंगे, कैप्सूल बोलेंगे। तो अपन ने देखा कि जो डेवलपमेंट होता है वो यूटेरस में स्टार्ट होगा और यूटेरस में स्टार्ट होने के बाद में जो कैप्सूल होगा वो गोनोफोर, गोनोफोर से बाहर आ जाएगा और शिप के बाइल डक्ट में आके उसके इंटेस्टाइन से होता हुआ बाहर फीसस के द्वारा उसकी बॉडी से बाहर एक्सक्रीट हो जाएगा। तो अपन ने सबसे पहले क्या देखा कि फैशियोला का कॉपुलेशन और फर्टिलाइजेशन कैसा, कैसे होगा। इनका जो कॉपुलेशन है वो शिप के बाइल डक्ट में होगा और कॉपुलेशन होने के बाद में फर्टिलाइजेशन होगा और इसका जो फर्टिलाइजेशन होगा वो ओविडक्ट में होगा। और इसके फर्टिलाइजेशन में ओविडक्ट में होने के बाद क्या होगा, इसमें जो यॉक सैक है वो वाइटलिन ग्लैंड यॉक सेल को सीक्रेट करेगी और उसके बाहर एक काइटिन, काइटिन का शेल का फॉर्मेशन हो जाएगा और उसमें एक ओपरकुलम या लिड स्ट्रक्चर डेवलप हो जाएगा और इसी को अपन क्या बोलेंगे, कैप्सूल बोलेंगे। फिर ये जो कैप्सूल होगा वो यूटेरस में डेवलप, उस कैप्सूल का यूटेरस में डेवलपमेंट स्टार्ट होगा, वहाँ से वो गोनोपोर से बाहर आ जाएगा और शिप के बाइल डक्ट में होके इंटेस्टाइन से बाहर एक्सक्रीट हो जाएगा। तो ये अपन ने देखा इसका कॉपुलेशन और फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस। अब फैशियोला का डेवलपमेंट कैसे होता है वो देखते हैं। इसका डेवलपमेंट अपन ने देखा था यूटेरस में स्टार्ट हो गया था और अब ये जब बाहर एक्सक्रीट हो जाता है तो ग्राउंड पे भी इसका डेवलपमेंट स्टार्ट होता है। जो फर्टिलाइज एग होता है उसमें डिवीजन होता है और इसके डिवीजन से क्या होगा, प्रोपोगेटरी सेल और सोमेटिक सेल का फॉर्मेशन होगा। जो प्रोपोगेटरी सेल होते हैं वो स्मॉल होते हैं और इन ये फर्दर डिवाइड होकर एंडोडर्म, मेसोडर्म और जर्म सेल्स का फॉर्मेशन करेंगे और जो सोमेटिक सेल होते हैं वो लार्ज होते हैं, वो फर्दर डिवाइड होकर लार्वा के एक्टोडर्म का फॉर्मेशन करेंगे और ये जो डेवलपमेंट होगा वो लार्वा की हर स्टेज में प्रेजेंट होगा। तो दो हफ्ते बाद में एक मीरासीडियम लार्वा का डेवलपमेंट होगा। जब ग्राउंड पे आने के बाद में फर्टिलाइज एग में डिवीजन हुआ, उससे प्रोपोगेटरी और सोमेटिक सेल का फॉर्मेशन हुआ और प्रोपोगेटरी में डिवीजन से क्या हुआ, जर्म सेल्स का फॉर्मेशन हुआ और सोमेटिक सेल से एक्टोडर्म का फॉर्मेशन हुआ। फिर दो हफ्ते बाद में एक मीरासीडियम लार्वा का फॉर्मेशन होगा जो कि क्या है, सीलिएटेड होता है, जैसे अपन देख पा रहे हैं, और ये सेल से बाहर आ जाएगा इस ओपरकुलम से होते हुए। ये क्या हो जाएगा, इस सेल से बाहर आ जाएगा ओपरकुलम से होते हुए और ये जो मीरासीडियम होता है ये सीलिएटेड होता है। मीरासीडियम ओवल होगा और इलोंगेटेड होगा। ये एक फ्री स्विमिंग स्टेज होती है और इसकी बॉडी वॉल देखते हैं। इसकी बॉडी वॉल में एपिडर्मल सेल्स प्रेजेंट होंगे और एपिडर्मल सेल्स के नीचे मस्कुलेचर सेल्स प्रेजेंट होंगे और उसके नीचे सब एपिथेलियम सेल्स प्रेजेंट होंगे और जो मस्कुलेचर लेयर है उसमें दो तरह के मसल्स प्रेजेंट होंगे, बाहर वाले सर्कुलर और अंदर वाले लॉन्गिट्यूडनल। तो इसकी बॉडी वॉल में एक तो एपिडर्मल सेल्स प्रेजेंट होते हैं, मस्कुलेचर लेयर प्रेजेंट होती है और सब एपिथेलियल लेयर प्रेजेंट होती है। और इसके जो एंटीरियर साइड है वहाँ पे एपिकल ग्लैंड प्रेजेंट होता है, जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये क्या है, एपिकल ग्लैंड होते हैं और दो आई स्पॉट प्रेजेंट होते हैं और इसमें जो इसमें नर्वस सिस्टम भी प्रेजेंट होता है और protonephridia with two flame cells भी प्रेजेंट होते हैं। और इसमें जो पोस्टीरियर, इसके जो पोस्टीरियर एंड होते हैं उसमें जर्म सेल्स प्रेजेंट होते हैं, जिनसे फर्दर क्या होगा, लार्वा का डेवलपमेंट हो, होगा। अब ये मीरासीडियम क्या करेंगे, फीड नहीं करते और ये आठ घंटे में डाई करते हैं अगर इनको सेकेंडरी होस्ट नहीं मिलता स्नेल तो, और अगर आठ घंटे से पहले सेकेंडरी होस्ट मिलता है तो ये उसकी बॉडी से अटैच हो जाएंगे। तो जब स्नेल इनको स्नेल से ये मीरासीडियम अटैच हो जाते हैं उस इसके एपिकल पेपिला से, और फिर ये स्नेल की बॉडी में एंटर हो जाते हैं और उसके पल्मोनरी सैक में होते हुए उसके डाइजेस्टिव ग्लैंड में पहुंच जाते हैं। और जब ये उसके डाइजेस्टिव ग्लैंड में पहुंचते हैं तो इनका ये जो सीलिया होता है वो क्या हो जाता है, कास्ट ऑफ हो जाता है और ये अपने जो सेंस ऑर्गन है आई स्पॉट उनको लूज़ कर देते हैं और स्वेल अप हो जाते हैं और इनके जो जर्म सेल्स से किसका डेवलपमेंट हो जाएगा, स्पोरोसिस्ट लार्वा का डेवलपमेंट हो जाएगा। तो अपन ने देखा मिरासीडियम लार्वा ओवल होता है, एलोंगेटेड होता है, फ्री स्विमिंग स्टेज होती है और इनकी जो बॉडी वॉल होती है सबसे बाहर एपिडर्मिस होती है, फिर मस्कुलेचर लेयर होती है और सब एपिथेलियल लेयर होती है। और इनकी बॉडी में एक एंटीरियर एंड पे एपिकल ग्लैंड प्रेजेंट होता है, दो आई स्पॉट प्रेजेंट होते हैं और दो फ्लेम सेल प्रेजेंट होते हैं और पोस्टीरियर एंड पे इनमें जर्म सेल प्रेजेंट होगा। और ये मिरासीडियम स्नेल की बॉडी में एंटर होकर उसके डाइजेस्टिव ग्लैंड में पहुंचते हैं। डाइजेस्टिव ग्लैंड में पहुँच के इनका सीलिया क्या हो जाएगा, कास्ट ऑफ हो जाएगा और इनके जो आई स्पॉट हैं वो डिसअपियर हो जाएंगे और ये स्वेल अप होके जर्म सेल्स क्या किसका फॉर्मेशन करेंगे, स्पोरोसिस्ट का। मिरासीडियम से स्पोरोसिस्ट का डेवलपमेंट देखते हैं। स्पोरोसिस्ट इलोंगेटेड होता है और क्यूटिकल से कवर्ड होता है। जैसे आप देख रहे हैं ये क्या है, क्यूटिकल से कवर्ड है और क्यूटिकल के नीचे इसमें मस्कुलेचर लेयर प्रेजेंट होती है और उसके नीचे मेसेनकाइमा की लेयर प्रेजेंट होती है। और इसमें जो नर्व टिश्यू और जो आई स्पॉट, एपिकल पेपिला और ग्लैंड्स थे वो सब क्या हो जाएंगे, डिसअपियर हो जाएंगे। और इसमें जो जर्म सेल्स होते हैं वो फर्दर रेडिया लार्वा का फॉर्मेशन करेंगे। पाँच से आठ रेडिया लार्वा का फॉर्मेशन होगा। और ये स्पोरोसिस्ट की जब बॉडी वॉल रप्चर होगी तो ये रेडिया डाइजेस्टिव ग्लैंड से कहाँ आ जाएंगे, स्नेल के लीवर में आ जाएंगे। तो स्पोरोसिस्ट कहाँ तक आ गए, ये लीवर में आ गए स्नेल के। फिर स्पोरोसिस्ट से अपन ने देखा रेडिया लार्वा का फॉर्मेशन हुआ। नेक्स्ट रेडिया लार्वा का डेवलपमेंट देखते हैं। रेडिया लार्वा जो होता है वो एलोंगेटेड होता है और इसके एंटीरियर एंड पे बर्थ पोर प्रेजेंट होता है और पोस्टीरियर एंड पे दो वेंट्रल प्रोसेस प्रेजेंट होती है जिनको लैपेट और प्रो प्रोस्कुला बोलते हैं। और इनकी बॉडी वॉल में वही क्यूटिकल, मेसेनकाइम और मसल लेयर प्रेजेंट होगी और इनके एंटीरियर एंड पे कॉलर प्रेजेंट होगा जो लोकोमोशन में हेल्प करता है। और इनकी बॉडी में माउथ प्रेजेंट होगा, फेरिंग्स प्रेजेंट होगा और सैक लाइक इंटेस्टाइन प्रेजेंट होगा और फ्लेम सेल्स भी प्रेजेंट होंगे। और इनके जर्म सेल्स से एक तो रेडियल लार्वा का फॉर्मेशन होगा, एक सर्केरिया लार्वा का फॉर्मेशन होगा। सम, जब समर समर का टाइम होगा उस टाइम जर्म सेल से रेडिया से क्या बनेंगे, डॉटर रेडिया बनेंगे। और विंटर टाइम में रेडिया से सर्केरिया चालीस से सॉरी चौदह से बीस सर्केरिया लार्वा का फॉर्मेशन होगा और ये सर्केरिया लार्वा एस्केप कर जाएंगे रेडिया के बर्थ पोर से और स्नेल के टिश्यू में आ जाएंगे। नेक्स्ट सर्केरिया का डेवलपमेंट देखते हैं। ये ओवल शेप्ड होते हैं, इनमें टेल प्रेजेंट होती है और इनमें दो सकर्स प्रेजेंट होते हैं, एलिमेंट्री कैनाल प्रेजेंट होती है, फ्लेम सेल्स प्रेजेंट होते हैं और ये डाइजेस्टिव ग्लैंड से माइग्रेट होकर पल्मरी पल्मोनरी सैक से होते हुए बाहर पानी में, सराउंडिंग पानी में आ जाएंगे। और स्नेल को स्नेल की बॉडी में कितना टाइम लगा मिरासीडियम की एंट्री से सर्केरिया के एग्जिट होने में इनको पाँच से छः हफ्ते लग जाते हैं। अब मेटा सर्केरिया का डेवलपमेंट देखते हैं। सर्केरिया दो से तीन दिनों तक पानी में स्विम करता है और अपनी जो टेल होती है उसको लूज़ कर उसका लॉस हो जाता है और सिस्ट का डेवलपमेंट हो जाता है। ये जो सिस्ट होती है वो सिस्टोजिनस ग्लैंड के द्वारा सीक्रेट होती है और अनसिस्टेड सर्केरिया को ही मेटा सर्केरिया कहा जाता है और ये जुवेनाइल फ्लूक होता है।
अगर मेटासर्केरिया का फॉर्मेशन पानी में होता है तो वो एक साल तक रह, ज़िंदा रह सकता है, और अगर ग्रास पे होता है इसका ड-, इसका मेटासर्केरिया का फॉर्मेशन तो ये एक वीक तक ही सर्वाइव कर पाता है। अपन ने जितने भी लार्वल स्टेजेस देखे, मेरासीडियम, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया, ये सब जर्म सेल से ही इन सब का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। अब ये प्राइमरी होस्ट का जो इन्फेक्शन होता है, शीप का इन्फेक्शन, उसमें फर्दर ये मेटासर्के, मेटासर्केरिया का फर्दर डेवलपमेंट होता है। तो जो फर्दर मेटासर्केरिया का डेवलपमेंट होगा वो कहाँ होगा, शीप की बॉडी में होगा। और ये जो मेटासर्केरिया क्या होते हैं, ग्रास से अटैच हो जाते हैं और जब शीप ग्रास को खाती है तो ये शीप की बॉडी में एंटर हो जाते हैं। और शीप के एलिमेंट्री कैनाल में इनकी जो सिस्ट वॉल होती है वो डाइजेस्ट हो जाती है और एक यंग फ्लूक एमर्ज, अमर्ज होता है और वो इंटेस्टाइन में पहुँच जाता है। इसमें ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन प्रेजेंट होता है। इसमें period of asexual multiplication larval stage में जो एसेक्सुअल मल्टीप्लिकेशन होती है वो फॉलोड होती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से इन अडल्ट फ्लूक। और इसमें जो मेरासीडियम और सर्केरिया लार्वा होता है वो मॉर्फो-, मॉर्फोलॉजिकली मोर एडवांस्ड होता है अडल्ट फ्लूक से, क्योंकि इनमें organ of locomotion, sense organ, cellular epidermis और well developed body cavity present होती है। तो मोर एडवांस्ड जो स्टेज होती है लार्वा की वो कौन सी होती है, एक तो मेरासीडियम होती है और एक सर्केरिया होती है। और इनमें पॉलीएम्ब्रोनी भी प्रेजेंट होती है। जो वेरियस लार्वा का फॉर्मेशन हो रहा है वो अपन ने देखा किससे होता है, जर्म सेल से होता है। तो इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, पॉली एम्ब्रोनी बोलते हैं। अब फेशोला का पैरासिटिक एडेप्टेशन देखते हैं। इसमें पैरासिटिक एडेप्टेशन में सबसे पहला पॉइंट है, इनकी जो बॉडी होती है वो डोर्सोवेंट्रली फ्लैट होती है और लीफ शेप बॉडी होती है, जिसकी वजह से इनका सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाता है और जो सब्सटेंस होते हैं वो ईजिली इनकी बॉडी के फ्लूइड में डिफ्यूज़ होते हैं। और इनकी बॉडी के ऊपर क्यूटिकल की कवरिंग होती है जो इनको होस्ट के डाइजेस्टिव जूस से प्रोटेक्ट करती है। और जो अडल्ट फ्लूक होता है उसमें सीलिया एब्सेंट होते हैं और इनमें सकर्स प्रेजेंट होते हैं, ऐसे एडेसिव ऑर्गन जो कि वेल डेवलप्ड होते हैं और अटैचमेंट में हेल्प करते हैं, attachment help in attachment with host tissue. और इनमें इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनाल प्रेजेंट होता है क्योंकि ये जो होस्ट का डाइजेस्टेड फूड होता है उस पर सर्वाइव करते हैं। इनमें एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है और इनमें आई स्पॉट जो होता है वो रिड्यूस्ड होता है या एब्सेंट होता है, सेंस ऑर्गन होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। और इनमें ब्रांच्ड एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है और इनमें अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए सेकेंडरी होस्ट प्रेजेंट होता है।